Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है आपके जीवन का उद्देश्य क्या है, आपके लाइफ का पर्पस क्या है। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं आपके जीवन का उद्देश्य क्या है, आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, आपका धरती पर आने का उद्देश्य क्या है। ये एक timeless reading है गाइस, आप जब भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। The Hierophant, okay, Four of Pentacles, okay, Nine of Swords, Queen of Swords, the Lovers, Justice, okay, Ace of Pentacles, Two of Cups, Death. दो कार्ड आना चाहते हैं। The Hierophant, Three of Swords, एक कार्ड और लूंगी। Two of Pentacles, Five of Swords, Ace of Cups, Eight of Wands, Judgement. Okay, तो आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, आपके जीवन का उद्देश्य क्या है? डेफिनेटली गाइस, आपके जीवन का कोई बहुत बड़ा उद्देश्य है और उस उद्देश्य के चलते आपकी लाइफ में सबक आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिले हैं गाइस, बहुत ज़्यादा सीखे हैं। अब ये मैंने क्यों कहा, क्योंकि the hierophant का कार्ड आते ही आपकी लाइफ की एक बहुत बड़ी, कहता है ना कि रहस्य पर से पर्दाफाश करने वाली बात को कहता है कि किसी इंसान, जैसे ये सिखाने वाले बात के बारे में कहता है, जैसे गुरु के बारे में हुआ या कुछ ऐसा जो आपने किसी बात को लेकर ज्ञान को अर्जित किया है, लेकिन वो ज्ञान संसार के लिए इतना ज़रूरी है कि उसके उसके लिए मालिक ने ज़रिया आपको बनाया है कि आप उस सबक को सीखो, आप उस ज्ञान को सीखो। कहीं ना कहीं आगे चलकर आपका मकसद इतना बड़ा है गाइस कि आप लाइफ में बहुत बड़े काम करोगे, बहुत बड़ी हेल्प करोगे। हो सकता है कि आपके दिमाग में लाइट वर्कर बनना, या हो सकता है आप चूजन वन हो, हो सकता है आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, हो सकता है सोलमेट जर्नी में हो, या फिर कहीं ना कहीं आपको इस बात का आभास है गाइस कि आपने धरती पर अगर जन्म लिया है तो आपकी लाइफ का पर्पस कुछ बड़ा है, आप कुछ विशेष काम को करने के लिए धरती पर आए हो। और जहाँ कहीं भी किसी इंसान को इस चीज़ का आभास होने लगता है, वो पीछे मुड़कर देखता है अपनी लाइफ पर, लाइफ की तरफ, तो उन्हें एक ही चीज़ जो है ना बार बार रिकॉल होती है, क्या कि मेरी लाइफ और लोगों की लाइफ से बिल्कुल भिन्न चली, बिल्कुल अलग चली है। बिल्कुल गाइस, हो सकता है बचपन से हो सकता है कि आपकी लाइफ में हमेशा आपको कॉम्प्रोमाइज़ देखने को मिले हैं, त्याग समर्पण आपको हर एक बात को लेकर करने पड़े हुए होंगे। हम्म, कि जहाँ हो सकता है कि स्टार्टिंग में बचपन में या जब आपकी एज छोटी थी तब आपकी इच्छाएँ खूब सारी थी, लेकिन धीरे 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 आपके लाइफ में काफ़ी सारे पल ऐसे आए गाइस, काफ़ी सारे मोमेंट आपकी लाइफ में ऐसा है जिन्होंने आपका दिल बहुत बुरी तरीके से दुखाया। और हर एक बुरे पल के बाद में आपकी इच्छाएँ धीरे धीरे कम होती गई। जैसे होता है ना गाइस कि बचपन में किसी इंसान के मन में क्या होता है, मैं बड़ा होऊँगा, बड़ी होऊँगी, तब मैं अपनी लाइफ में ये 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 चीज़ें करूँगी, मुझे इन चीज़ों का शौक़ है, उनकी मैं पूर्ति करूँगी, हम्म, या मेरे पास इतने पैसे हो तो मैं इन इन मेरी ख्वाहिशों की पूर्ति करूँ। लेकिन धीरे धीरे करके आपकी ख्वाहिशें कहते हैं ना कम होती गई गाइस, इच्छाएं जो होता है होती है ना वो धीरे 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 करके ख़त्म होती जाना। एक्चुअल में आपको ऐसे प्लेस पर लाया गया गाइस, ये नहीं है कि आपकी लाइफ में आपकी कोई इच्छाएं पूरी नहीं होंगी, लेकिन ये समझ लो गाइस कि आपने जो रास्ता पार किया है अभी तक में, आप जिस स्थान पर आकर रुके हुए हो या अपनी लाइफ में जितना भी आप आगे बढ़े हुए हो ना, वो डगर जो है ना गाइस बहुत बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, जहाँ पर तकलीफ़ें इतनी ज़्यादा है किसी इंसान को, और ये समझ लो कि हेल्प की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और साथ में ये भी है कि आपकी खुद की हेल्थ भी आपका साथ नहीं दे रही। और समय समय पर हर कुछ समय बाद में या हर कुछ सालों बाद में आपकी लाइफ से कोई ना कोई इंसान का छूटना, मतलब ये डगर वो थी गाइस जहाँ पर आपको अकेला ही चलना था। हो सकता है एक दो इंसान आपके साथ हो गाइस, है ना, लेकिन कहता ना कि धीरे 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 करके डर इतना हो जाना गाइस कि अब खोते खोते को इंसान क्या खोए। मतलब अपने बचपन से लगाकर अभी तक की यात्रा में आप देखो कि आपकी यात्रा कितनी अलग रही है गाइस। हम्म? अभी तक में आपके पास कोई एक दो गिनती के लोग होंगे जिनके प्रति आप कह सकते हो कि ये मेरे लिए वफादार है या ये मेरा अच्छा सोचते हैं, है ना। वो और ये जो बचे हुए लोग हैं ना गाइस, ये वाकई में ये वाकई में आपके लिए लॉयल है और आपका शुभ चाहते हैं गाइस। और इनको लेकर आप बिल्कुल भी मत डरो कि मालिक मतलब अब गलत नहीं होना चाहिए, अब मैं कुछ खोना नहीं चाहता। अब तो कुछ भी खोगे नहीं गाइस।
जितना खोना था आपने, जितना भोगना था आपने, आपने अपनी जीवन यात्रा में बहुत कुछ भोगा है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें स्पिरिचुअलिटी के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं थी। इवन अभी दो साल पहले, हो सकता है कुछ लोगों को एक साल पहले तक में भी, कुछ महीनों पहले तक में भी पता नहीं था कि स्पिरिचुअलिटी क्या होती है। और कुछ लोगों को अभी के तीन चार साल के दरमियान में बहुत ज़्यादा जानकारी हुई है गाइस, एंजल्स नंबर के बारे में, फेदर्स के बारे में, या फिर चक्रास को बैलेंस करने, कुंडलिनी अवेकनिंग के बारे में, है ना। ध्यान जो कहीं ना कहीं आपका लाइफ का पर्पस जो है, या आपके मतलब आप प्रारब्ध तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हो, Destiny खुद आपका ध्यान उस ओर लेकर जा रही है गाइस। ये लास्ट आवर मोमेंट जब आपने भोगा है ना, उसके बाद में आप में चेंज बहुत अच्छे आए हैं गाइस। आपका ध्यान खुद ब खुद यूनिवर्स के प्रति, उनका, उनके प्रति आपका झुकाव हो रहा है, है ना। कुछ चीज़ों को सीखने की कोशिश करो और ये चीज़ें थोड़ी स्पिरिचुअल है गाइस। हो सकता है कोई योग साधना आप सीख रहे हो, कोई मंत्र का उच्चारण आप बार बार कर रहे हो, मतलब कैसे भी करके कोई इंसान खुद को हील करने की कोशिश कर रहा है। खुद को हील कैसे कर रहा है पता है आपको? ऐसा लग रहा है कि मैं खुद को हील करने की कोशिश कर रहा हूँ और किसी बंदे को पता भी नहीं है कि वो खुद को हील करने के लिए ये चीज़ें कर रहा है। आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है, उसके समाधान के लिए आपको शांति चाहिए, तसल्ली चाहिए, और वो समाधान भी हो जाए, वो प्रॉब्लम खत्म हो जाए, उसके लिए आप कंटिन्यू प्रयास करो। वो प्रयास आपके लिए सार्थक हो रहे हैं गाइस। वो कहीं ना कहीं आपको यूनिवर्स के साथ कनेक्शन में और आगे लेकर आ रहे हैं। डेथ वाला पल आपकी लाइफ में चल रहा है गाइस, नो डाउट आपको चिंताएं कितनी ज़्यादा वो भी पता चल रहा है गाइस। आप प्रेयर कर रहे हो जस्टिस की, है ना, आप दुआएं मांग रहे हो, लेकिन आपके साथ जस्टिस क्या होगा पता है? ये प्रॉब्लम आपकी लाइफ की खत्म हो जाएगी। मैटर ये है ही नहीं गाइस, एक्चुअल में ये मैटर है ही नहीं कि आप अभी क्या दुख भोग रहे हो। आपकी लाइफ आपसे कुछ और चाहती है। और ये टावर मूवमेंट जो है या ये तकलीफ जो आपकी लाइफ में अभी चल रही है ना, ये इतना दिल दुखा रही है, ये दिल इस वजह से दुखा रही है, कोई ये ट्रिगर दे रही है गाइस। ये ट्रिगर आपको जस्टिस देगा। आखिर आपका पर्पस क्या है, ये आपको लाइफ में किस मंजिल पर पहुंचना है, उसकी तरफ आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे गाइस। या किसी के साथ आपका अटैचमेंट इतना गहरा था कि जहाँ पर ये कह सकते हैं गाइस कि हमें किसी बात के बारे में पता नहीं होता है कि किसी का बिहेवियर हमारे प्रति कितना कैसा है कैसा नहीं है। निस्वार्थ भाव से हम किसी के प्रति लगाव दे रहे हैं, कोई सामने से हमारे प्रति लगाव दे रहा नहीं दे रहा, ये हमें पता नहीं होता। और जब हम गलत जगह पर अटके हुए होते हैं ना, तब ये परिस्थितियाँ बनती हैं हमें वहाँ वहाँ से हटाने के लिए।
तो आपका लगाव हो सकता है किसी के साथ इतना बुरी तरीके से जुड़ा हुआ है था गाइस कि ये परिस्थितियाँ बनने के बाद में थोड़ा आप में बदलाव आया है। एक घबराहट बहुत होती थी किसी की आयु को लेकर, किसी की परवाह के रूप में आपको, कोई आपका कोई अपना करीबी जिसकी वजह से भी हो सकता है दिल दुखा या कोई फिनेंशियल मैटर को लेकर दिल दुखा गाइस अभी आपका, और ये ट्रिगर करने वाली सिचुएशन है। और इसके बाद में आपका ध्यान यूनिवर्स की तरफ, अपनी आध्यात्मिक यात्रा की तरफ चल पड़ा है। आप कुछ ना कुछ तो ऐसा करते हो, मेडिटेशन करते हो, कोई साधना है आपकी, या कुछ स्पिरिचुअलिटी के बारे में, ये चक्रास बैलेंस करने के बारे में आप ज्ञान ले रहे हो गाइस, और यहाँ से आपकी समस्या का समाधान स्टार्ट हुआ और यहाँ से आपकी चेंजेस की तरफ आप आगे बढ़ गए गाइस। देखो जैसे जैसे चक्रास आपके बैलेंस में आएंगे, एक चक्रा के बाद में दूसरे चक्रा पर आपकी एनर्जी जाएगी, वैसे वैसे आपकी लाइफ में भी बदलाव होंगे गाइस। धीरे धीरे करके ये जो सिचुएशन जो कह रही हूँ ना कि इसका उतना महत्व नहीं है गाइस, ये तो अभी आपके सामने आई है, ये निकलने के बाद में आप में जो बदलाव आएंगे ना, या आप में जिस तरीके का जस्टिस होगा इस सिचुएशन को लेकर हो जाएगा, इसकी तो परवाह ही नहीं है गाइस। जो कुछ भी लाइफ में आपके बिगड़ा हुआ उसकी तो परवाह नहीं है, क्योंकि उसमें आपको जस्टिस मिल जाएगा, उसमें आप वो प्रॉब्लम खत्म होकर आपकी लाइफ में कुछ एक नई शुरुआत हो जाएगी। लेकिन आपकी लाइफ को लेकर जो कितना बड़ा जस्टिस डिवाइन करते हैं ना, वो देखना गाइस। एक्चुअल में ये जस्टिस आपके साथ होना ज़रूरी है, जो आपको खुद को पता नहीं कि मैं मेरी एनर्जी को पहचानूं, मैं मेरे पर्पस को पहचानूं, है ना। आप किसी काम विशेष के लिए धरती पर आए हो और उसके बारे में आपको जानकारी नहीं थी, अपनी एनर्जी के बारे में जानकारी नहीं थी, या यूनिवर्स की ब्लेसिंग आपको मिल रही है उनका एहसास आपको नहीं था, है ना। जैसे एक होता है ना कोई इंसान कंफ्यूज कि भाई आ, मेरी लाइफ और लोगों से थोड़ी अलग है, लेकिन फिर भी वो उसके अनुसार चलने की कोशिश करता है, वैसे वैसे जीवन को यापन करने की कोशिश करता है, तब गड़बड़ होती है गाइस। ऐसा नहीं है आपकी लाइफ में अगर कोई खुशी है तो वो आपको मिलेगी नहीं, वो मिलेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लेकिन आपका पर्पस कुछ बड़ा है गाइस। हम्म, हो सकता है इसको नोटिस करना कि अभी अगर तीन चार साल के दरमियान में अगर आपने कोई मेडिटेशन किया है या कुंडली अवेकनिंग के बारे में कोशिशें की है गाइस, ठीक है ना, तो आप में कितने बदलाव आए होंगे। सबसे पहला तो जब से आपने स्टार्ट किया ना, तब से आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है। सबसे पहले कि आपका गुस्से का लेवल बढ़ना, ये ऐसा होता है, है ना। आध्यात्मिकता की यात्रा में क्या होता है कि जब भी हम अपनी तरफ से प्रयास करने लगते हैं तो हमारी लाइफ की सिचुएशन कुछ ऐसी बनती है गाइस कि जिसमें जो हम भ्रम वाली स्थिति में बैठे हुए होते हैं ना कि ये चीज़ें मेरी काम की, ये लोग मेरे काम के हैं, सबसे पहले उन उनके साथ कुछ ऐसा वातावरण बनना, वातावरण बनकर, सिचुएशन बनकर कुछ चीज़ें हमारी लाइफ से अलग थलग होती है गाइस।
ताकि कल को हम भी किसी बात को लेकर ब्लेम ना करें और कोई सामने वाला बंदा भी ब्लेम ना करे। तो ये सिचुएशन क्रिएट होना जायज़ है, ठीक है ना। तो हो सकता है कि आप, आप में गुस्सा बहुत आया, ठीक है, या गुस्सा बढ़ना स्टार्ट हो गया आपका, ठीक, और आपके घर परिवार में भी हो सकता है कि धीरे धीरे चीज़ें बिगड़ने लगी, आपकी फैमिली में भी हो सकता है कि आपके रिश्ते जो है ना वो मतलब अजीब होते गए गाइस, सच में। जि-, जिन तरीके के मतलब कहते हैं ना बिहेवियर की उम्मीद आपने नहीं की होगी, वैसा बिहेवियर भी आपके साथ हुआ होगा। धीरे धीरे करके मतलब एक्चुअल में क्या है कि एक आपकी एनर्जी जो हमें पता नहीं होती है गाइस कि हमारे, हमें कौन सी एनर्जी है या हम मालिक के कुछ विशेष काम के लिए धरती पर आए, लेकिन जो नेगेटिविटी होती है ना गाइस, उनको आभास होता है और वो रोड़ा डालने की कोशिश करती है। तो आपने जब कभी भी कोई साधना या मेडिटेशन स्टार्ट किया होगा ना, तो आपके साथ ये चीज़ें बनी होगी ताकि आप रुको, है ना, आप अपने प्रयासों को बंद कर दो। लेकिन फिर भी आपने कहीं ना कहीं मानसिक शांति के लिए कोशिशें की है, ठीक है, और आपकी आदतों में भी काफ़ी चेंजेस आपको देखने को मिले होंगे कि मेरी आदतें बिल्कुल अचानक से चेंज कैसे हो रही है। मैं पहले, अ, तीखा खाना खाती थी तो अब थोड़ा कम तीखा खाती हूँ, या पहले कम तीखा खाती थी तो अब ज़्यादा तीखा खाती हूँ, है ना। ये ऐसा कुछ हो जाना या बोलने के तरीकों में बदलाव आना गाइस, ये भी हो सकता है। या हेल्थ में इशू आना, हेल्थ में तो ये रहता ही है, ठीक है। या फिर एक सबसे बड़ी बात गाइस, अपने आप कुछ नकारात्मकता महसूस होना, हम्म? या तो ऐसा लगना कि मेरी बॉडी में मुझे कुछ अजीब सा फील हो रहा है, कि कुछ सुनाई दे रहा है मुझे, ऐसा लग रहा है कि, अ, शरीर के अंदर से कोई म-, मुझे कुछ कह रहा है। ये बहुत, जैसे कहते हैं ना गाइस कि किसी लाइफ का बहुत बड़ा पर्पस होता है, है ना, ये नॉर्मल में बात नहीं है गाइस। तब किसी की स्पिरिचुअल जर्नी जो होती है ना वो बड़ी डिफिकल्ट होती है गाइस, जो हमेशा बचपन से बहुत दुखी रहता है। अगर उनको कोई पूछे ना कि आपकी लाइफ का समय या कोई एक अवस्था के बारे में बताओ जहाँ पर आपका समय बहुत अच्छा चला, वो अवस्था आपकी बहुत अच्छी चली, उनके मुंह से यही सुनने को मिलेगा कि बचपन से तकलीफ देखी है, सुख अभी तक देखा नहीं है, वैसा न्याय कब होगा, ये, ये सुनने को मिलेगा। लेकिन होता क्या है गाइस पता है कि जब हम इन चीज़ों को पार करके अपनी एनर्जी को पहचान लेते हैं और अपने मकसद को पहचान लेते हैं और उसकी तरफ आगे बढ़ते हैं ना, तब मिलती है संतुष्टि कि अच्छा ये इस वजह से मेरी लाइफ में हुआ। The hierophant का कार्ड क्या कहता है कि आपने अपनी लाइफ के बहुत बड़े बड़े सबक सीखे हैं और ये सबक, अ, इस वजह से सीखे हैं गाइस, ताकि इनको भविष्य में आप लोगों की भलाई के लिए भी काम में लो। आपके अंदर देखो अब जो चेंज हुआ है ना, ठीक है, आप दूसरों के दुख को देखकर शायद आपको तकलीफ होती है, आपको ऐसा लगता है कि मेरे बस में होना मैं जल्दी से जस्टिस करूं इनके साथ, बर्दाश्त नहीं होता होगा आपको, है ना। या किसी और के बारे में अगर आपको लगता है ना कितना गलत हो गया किसी के साथ, तो आपके दिमाग में उस इंसान के बारे में बातें चलती रहती है। हालांकि आप उनको जानते हो नहीं जानते हो इसकी कोई परवाह नहीं, लेकिन एक इंसान होने के नाते आपकी इंसानियत इतनी प्रबल रहती है, आप में भेदभाव नहीं होगा। किसी भी धर्म को लेकर हो सकता है, किसी मतलब कहते हैं ना जाति पाति को लेकर या स्त्री पुरुष को लेकर, ये भेदभाव आप में नहीं होंगे। जब हम अपने चक्रास को बैलेंस कर लेते हैं ना, तो हम हमें सबसे पहले यही चीज़ें आती है गाइस कि हम एक मानने लगते हैं, हम सोल को महत्व ज़्यादा देते हैं कि सब सोल है, है ना, सब मेरे हैं, अपनत्व का भाव अपने आप आना आने लग जाता है। आप लाइट वर्कर डेफिनेटली होगा, डेफिनेटली हो, अगर आप में ये गुण है, है ना, कि जितना मेरे पास है अगर किसी को आवश्यकता है तो उसमें से थोड़ा भी मैं देने की कोशिश करूं। जीवों के प्रति आपके भाव है गाइस कि मुझे जीवों के लिए कुछ करना है, इंसानों के लिए कुछ करना है, ठीक है, और कुछ नहीं ना तो कम से कम आप अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करना चाहते हो। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैं एक बात कहूँ कि कोई इंसान निस्वार्थ होकर जहाँ पर अपनी लाइफ के बारे में कम सोचकर, समझ लो अपनी लाइफ के बारे में 10 से 15%, 85% जो है ना अपनों के बारे में और इंसानियत के नाते सोच रहे हैं कि मेरा मकसद कुछ और है, है ना। यहाँ पर इस वजह से कहता है ना कि त्याग और समर्पण आपके देखें कि आप त्याग और समर्पण किसी सिचुएशन में करने को रेडी हो या नहीं हो, या आप में स्वार्थ वाले भाव आते हैं, आप में नहीं आएगा। बुरी से बुरी कंडीशन आपने देखी है, लेकिन उस बुरी से बुरी कंडीशन में आपने निस्वार्थ होकर लाइफ में आगे बढ़े हो और कुछ समस्याओं के समाधान आपने किए हैं, जहाँ पर आपने खुद को वैल्यू नहीं दी है ना, ये मालिक देखते हैं। जैसे कहते हैं बड़े कॉम्प्रोमाइज़ जो हर कोई कर नहीं सकता, इतना दिल किसी में होता नहीं है ना। बुरी सिचुएशन बहुत देखी है आपने और नई शुरुआत भी आपकी लाइफ में हुई है, ऐसा नहीं है कि नहीं हुई है गाइस, क्योंकि ये मालिक की मालिक का आशीर्वाद है, मालिक की ब्लेसिंग है आप पर कि समय समय पर आपको भी हील किया गया है। और किसी बच्चे को पता ही नहीं कि मालिक साथ में है, कुछ दिव्य शक्तियाँ साथ में हैं जो रास्ता दिखाने की कोशिश करते हैं। एक बात कहूँ, इंट्यूशन का लेवल आपका अच्छा कैसे है, कभी सोचा है आपने?
कभी मेडिटेशन किया नहीं, बचपन से है जी आपका, है ना, इंट्यूशन का लेवल तेज होना। और एक बात आपने नोटिस की होगी कि आपकी बातों पर आपके मित्र जो है, है ना, या कुछ लोग जो हैं आपकी लाइफ के, वो इतना बिलीव क्यों करते हैं, इतना ट्रस्ट क्यों करते हैं? हैरानगी की बात यही है गाइस कि आपकी एनर्जी को लेकर और लोगों को यकीन है, पर आपको अपनी एनर्जी को लेकर ट्रस्ट नहीं है। क्यों नहीं है? मेरी एनर्जी भाई और लोगों के लिए काम कर रही है, मेरे लिए काम नहीं कर रही। और जब मेरे लिए काम करेगी तो मैं सोचूं कि हाँ कुछ मुझ में विशेष है। आप में है गाइस विशेष। आप चीज़ें देख कर सीख जाते हो और आपको सिखाने वाले कम मिले हैं, ये सिखाने वाले उतने अच्छे नहीं मिले। ये आपके साथ हुआ होगा, हुआ है या नहीं हुआ ऐसा? हम्म, तो कहने का मतलब यह है कि आपने कुछ चीज़ों का सबक अपनी लाइफ में क्यों लिया, आगे चलकर आपको बहुत अच्छे और नेकी के काम करने हैं गाइस। हो सकता है आपका कोई बड़ा सपना है, जैसे किसी का टीचर बनने का हो सकता है। ये भी, ये भी मकसद है गाइस कि बच्चों में अच्छी शिक्षा देनी है ना, अच्छे संस्कार देने। हो सकता है किसी का मन में होगा कि मुझे ना केवल बच्चों को सिर्फ पढ़ाने तक की मेरी ड्यूटी होगी, है ना, अगर मैं टीचर बन जाती हूँ, बन जाता हूँ, तो मुझे उनके लिए कुछ करना है। टीचर बनना तो मेरा एक बहाना है जिससे मेरा जीविकोपार्जन भी हो जाए, मुझे कुछ आ, मैं इंडिपेंडेंट भी हो जाऊँ, लेकिन मैं बच्चों के लिए कुछ करूँ, है ना। ज्ञान देना ये आपके मन में हो सकता है, या आप डॉक्टर बनना चाहते हो, नर्स बनना चाहते हो, कुछ ना कुछ ऐसा जिसे केवल आ, एक ओहदा जो है ना उसे केवल एक जरिया बनाकर आप कोई काम करना चाहते हो गाइस, जिसके आधार पर आपको पैसों का सोर्स मिल जाए, लेकिन उसकी वो ड्यूटी जो है ना इतनी ईमानदारी से निभाना, हम्म, कि जिसके पीछे गहरा मकसद क्या है वो पूरा हो जाए। और वो मालिक जानते हैं, है ना, कि आप ये अचीव क्यों करना चाहते हो और इसके लिए आपने बहुतों प्रयास किए हैं गाइस, लेकिन कईयों बार आपको असफलता मिली है, लेकिन सफल आप जरूर होंगे गाइस, क्योंकि ये आपकी Destiny है। कुछ चीज़ें फेटेड होती है ना गाइस, तो भले लाइफ में समय लग जाए, भले कितनी असफलता झेल लें, लेकिन एक समय के बाद में सफलता मिलती जरूर है। और इसके लिए जब भी आपने प्रयास किए ना आपकी लाइफ में हुए हैं बुरे पल, जो कहीं ना कहीं कहा ना रोकने के लिए कि आप इस पर्पस पर आगे ना बढ़ो, इस जीवन यात्रा में आगे ना बढ़ो, लेकिन फिर से आपको अवसर मिले हैं। हो सकता है कि अगर आपने किसी जैसे टीच, टीचर बनना चाहते हो, इसके लिए एजुकेशन, या जब कभी भी एजुकेशन प्राप्त करने की कोशिश की है आपने, टावर मोमेंट आपकी लाइफ में ऐसा, या आपका पढ़ाई में कोई गैप हुआ है, ठीक है, फिर से आपके लिए अवसर आए हैं और आपने एक्सेप्ट किया और वो फिर से कहते हैं ना गाड़ी स्टार्ट होना आपकी, ये भी हुआ है।
हुँ? या अभी कोई काम के बारे में सोच रहे हो, बिजनेस के बारे में सोच रहे हो कि वो अगर अच्छा चले तो मुझे लाइफ में कुछ ना कुछ करना है, कुछ विशेष करना है गाइस। ऐसा चल रहा है आपके दिमाग में, कुछ करना चाहते हो और ये होगा गाइस, ये डेफिनेटली होगा, डेफिनेटली होगा। अभी अगर आपकी हेल्थ बीच में आ रही है, मतलब हेल्थ ठीक नहीं रह रही है, हेल्थ में मैं सच कहूँ गाइस कि ये समझ लो कि आपके सर के सर के बाल से लगा कर पैर के नाखून तक में कुछ ना कुछ दिक्कत चल रही होगी। बॉडी पेन बहुत होना, पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होना गाइस, सर में इतना भारीपन, पेट की तकलीफ होना, ठीक है। और जैसा मैंने कहा कोई नेगेटिविटी का आभास होना ही होना, ये सब सिम्टम्स आपके साथ होंगे गाइस, बहुत ज़्यादा होंगे, ठीक है। सर में मैंने कहा ना गाइस कि कभी-कभी ऐसा फील होता है कि जैसे चोटी जहाँ पर बांधते हैं ना, बाल को बांधते हैं ना, वहाँ से ऐसा लगता है कि कोई इतना जोर से खींच रहा है, वहाँ पर पेन इतना भयंकर होना। और आप जाकर डॉक्टर को चेकअप करो, आपकी बॉडी का कोई भी इश्यू है, कोई भी तकलीफ है, उसके संबंध में आप जाकर डॉक्टर से चेकअप करवाओ तो आपको कुछ भी नहीं आता, उसमें कुछ भी नहीं आता। डॉक्टर कहते हैं आपको वहम है या आप काम नहीं करना चाहते, इस वजह से ना आप बार बार बीमार होने का बहाना बना रहे हो। इवन इस मामले में आपकी इमेज जो है ना लोगों के सामने गलत जाती है। वहाँ पर आपको समझना पड़ता है गाइस, क्योंकि इस बारे में जब हम नए नए आध्यात्मिक यात्रा की तरफ बढ़ते हैं ना, हमें जानकारी नहीं होती, हम लोगों को नहीं समझा सकते। एक्चुअल में वो स्पिरिचुअल जर्नी में है नहीं। तो एक बार बनता है गाइस कि हम उन पर ब्लेम भी ना करें, क्योंकि उन्हें इस बात के बारे में जानकारी नहीं तो वो हमें क्या बताएं, है ना। उनकी यात्रा बिल्कुल अलग है, उनका रास्ता बिल्कुल अलग है, हमारा रास्ता बिल्कुल अलग है। तभी तो देखो आप कहोगे कि मैम ऐसे लोगों को जो बिल्कुल स्पिरिचुअल नहीं है, ठीक है, जो अपनी लाइफ में चल रहे हैं, उनके काम आसानी से बन जाते, एक समय पर बन जाते हैं एज के अनुसार। हम लोगों के क्यों नहीं बनते? क्योंकि हम लोग कुछ विशेष काम लेकर आ, लेकर आए हैं गाइस, है ना। तो वहाँ पर हमें हर एक खुशी की वैल्यू बहुत दी जाती है। कैसे कि थोड़े समय के बाद में हमें मिलती है, लेकिन जब हमें मिलती है ना तब तक में हमारी मैच्योरिटी का लेवल इतना अच्छा हो जाता है कि हम उसे अच्छे से संजो कर रख सकते हैं। हमें हमारी लाइफ के जो भी एक आयु के पड़ाव पर कोई खुशी मिलती है ना गाइस, वहाँ पर हमारी मैच्योरिटी का लेवल बहुत अच्छा होता है और हमें कोई खुशी मिलती है ना वो बड़े लेवल पर मिलती है, है ना। क्योंकि जितनी तकलीफ अगर इस आध्यात्मिक यात्रा में आपने भोगी है तो उतनी बड़ी खुशी और उतनी बड़ी ब्लेसिंग भी आपको मिलेगी।
क्योंकि ये परीक्षा जो है ना गाइस, ये आम लोगों की लाइफ से बिल्कुल डिफरेंट है। ये आपकी लाइफ का पेपर बिल्कुल अलग है गाइस। तो जितना अच्छा पेपर आप दोगे है ना इस जीवन यात्रा का, उतना अच्छा ओहदा भी आपको मिलेगा, मतलब उतनी अच्छी ब्लेसिंग भी आपको मिलेगी गाइस, है ना। ऐसा थोड़ी है कि आध्यात्मिक यात्रा में सिर्फ आपको तकलीफ देने के लिए या इस आपकी लाइफ की तकलीफों के जीवन को है ना आध्यात्मिक यात्रा का नाम दे दिया गया ना, ऐसा तो नहीं है। इस यात्रा में देखो गाइस, जितना आपने तकलीफ भोगा है या तकलीफ भोगी है, आगे चलकर जब आप अपने पर्पस से जुड़ जाते हो ना, तब उतनी ज़्यादा आप लोगों की हेल्प करते हो और आपको रेस्पेक्ट मिलती है। तब जो ये शिकायतें अभी चल रही है ना, या कितनी बार आपके मन में आया है, गुस्सा आया है कि मुझे तो ऐसी आध्यात्मिक यात्रा में रहना ही नहीं, इससे अच्छा तो नॉर्मल लोग हैं जिन्हें इतनी तकलीफ तो भोगनी नहीं पड़ती, जिन जो बुरा बिहेवियर भी करता है ना तो लोग उनके साथ होते हैं, आप अकेले। कभी-कभी कुछ रास्ते ऐसे होते हैं जहाँ पर गाइस अकेले ही चलना होता है या एक दो लोग साथ होते हैं, पर मालिक साथ में होते हैं, ये दिमाग में रखना है ना। एक बात सुनना, अगर आपके मन में आता है कि मालिक मेरी लाइफ की कुछ तकलीफें ऐसी हैं जिनमें मुझे जस्टिस मुझे चाहिए ही चाहिए, एक ज़िद पर आकर आप खड़े हो ना, और ज़िद पर आकर आप बैठे हो ना, आप ताक में हो, इंतज़ार में हो कि मालिक ये मुझे जस्टिस चाहिए, डेफिनेटली आपको वो जस्टिस मिलेगा गाइस। जो भी यात्रा में हो आप, ट्विन फ्लेम में हो, सोलमेट में हो, ठीक है, चूजन वन हो, कोई सा भी, साथ में आपको एक साथ भी मिलेगा गाइस, जो इस लाइफ पर्पस पर आपको आगे बढ़ाने में आपकी मदद करे, ठीक है ना। और अगर जैसा मैंने कहा ना, हेल्थ को लेकर इशू है तो इसकी चिंता मत करो गाइस। हेल्थ के इशू भी धीरे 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 जैसे जैसे आपके चक्रास बैलेंस में आएंगे ना गाइस, ठीक है, वैसे धीरे धीरे करके ये खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। हाँ, थोड़ी बहुत गाइस, जैसे कहता है ना कि जल्दी से मौसम के अनुरूप बीमार पड़ जाना या कुछ, मतलब थोड़ा हल्का फुल्का तो हेल्थ की प्रॉब्लम रहती है, लेकिन बड़ी प्रॉब्लम जैसे अभी आप फेस कर रहे हो ना, ठीक है, या आपसे सहन नहीं होती, वैसी नहीं रहेगी गाइस। चक्रास बैलेंस होने के बाद में काफ़ी हद तक आप ठीक हो जाओगे और काफ़ी हद तक में आप में बदलाव आ जाएंगे आपकी पर्सनालिटी में। सबसे पहले जब पूरे चक्रास आपके साथ हो, चक्रास बैलेंस में आ जाएंगे ना, आपकी वाणी का प्रभाव देख लेना गाइस कि लोग कितने आकर्षित होकर आपके शब्दों को सुनते हैं, आपके चेहरे का मुखमंडल जो है ना उसका तेज जो है ना वो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेगा।
हम्म, आप शब्द कम काम में लोगे और कम शब्दों में अपनी बात को बहुत अच्छे से बयां कर पाना। आपके पास लोगों की समस्याओं के समाधान होंगे, क्योंकि आपकी समस्या के समाधान मालिक करेंगे गाइस। लेकिन आप जिस रास्ते पर चलकर आए हो ना, तो जिन तकलीफों को आपको आपने भोगा है, वो तकलीफें आपको याद रहेगी, उनके सबक आपको याद रहेंगे और वो आप आधार बनाकर और लोगों की समस्याओं के समाधान भी करोगे। हम्म? मुझे ऐसा लगता है गाइस, आने वाले समय में ना लोगों की भीड़ जो है ना, ये आपके आसपास रहेगी गाइस। बहुत ज़्यादा नहीं तो कह लो गाइस, थोड़े बहुत तो आपके पास होंगे, मतलब आइडियल मानने वाले लोग, आपके पथ पर चलने वाले। आप लोगों का मार्गदर्शन करोगे गाइस, देख लेना। कोई भी आ, आपका सपना है गाइस, जिसे आप अचीव करना चाहते हो, लेकिन उसके बीच में विघ्न बहुत बार बार आ रहे हैं, या कहीं ना कहीं आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी या आपकी लाइफ की कुछ स्थितियां ऐसी बन जाती है जो कहीं ना कहीं उस उसके आड़े आने की कोशिश करती है, फिर भी आप उस सपने को आपके अचीव कर पाओगे गाइस, अपने उस गोल को प्राप्त कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर डिवाइन यही कहते हैं कि उनका प्यार आप पर है, है ना, और जो आप अपनी लाइफ में चाहते हो ना, वो आपको मिलकर रहेगा, उसमें कोई दोहरा नहीं है गाइस, है ना, आपको मिलेगा। आप पर आपकी गुरु की कृपा भी बहुत अच्छी है, जिनकी वजह से आपका मार्गदर्शन होता रहता है गाइस। आप गलत राह पर जा ही नहीं सकते, भटक ही नहीं सकते। एंड मौके पर आपको रोक लिया जाता है और आपके साथ जस्टिस होता है, और आपको पता भी चलता है, ये आभास भी हो जाता है कि मालिक ने मुझे बचाया है। तो आपकी लाइफ का पर्पस जो है ना, ये बहुत बड़ा है। अपनी अपनी लाइफ को बहुत हल्के में मत लेना गाइस, या कभी भी अपनी किस्मत की तुलना और लोगों से मत करना, अपनी तुलना और लोगों से मत करना। आप अपने आप में बहुत अलग हो और बहुत खास हो गाइस, है ना। ऐसे काम जो होते हैं ना गाइस, या ऐसी परीक्षाएं जो होती है ना, हर किसी की नहीं ली जाती है। बहुत कम चुनिंदा लोग जो होते हैं ना, जो ऐसी तकलीफों को भोग कर, उनमें साहस रख कर लाइफ में आगे बढ़ पाते हैं और अपनी मंजिल तक पहुंच पाते हैं और वो अचीव कर पाते हैं जो मालिक चाहते हैं। एक्चुअल में यहाँ पर शाबाशी के पात्र आप हो और आपको मिलती है मालिक की तरफ से एक जस्टिस के रूप में, हमेशा हर पल। वो क्यों? क्योंकि आप उनकी इच्छा के अनुसार उन, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो गाइस। भले आपको तकलीफ मिल रही है, कभी आस्था आपकी टूटती है, कभी फिर से जुटती है, है ना, कि मेरे तो मालिक है, मैं इनके अलावा और किससे शिकायत भी किससे करूं, लड़ूं किससे। बट यही कहता है ना गाइस, आपकी नैया भी पार करवा देंगे।
है ना। आपकी लाइफ में भी एक नई शुरुआत होगी बहुत जल्द गाइस, कुछ चेंज आपकी लाइफ में आएंगे, देखना। जो कुछ भी हिडन आपको लेकर, आपकी एनर्जी को लेकर है ना, वो सब कुछ आपके साथ होगा, क्योंकि एक डिवाइन टाइम आपकी लाइफ में चल रहा है जो आपके इंतज़ार को ख़त्म करे, आपकी तकलीफ़ों को ख़त्म करे, या आपके अंदर जो ये भाव है ना, मेरी लाइफ का पर्पस क्या है, या आप जो आपका सपना है वो भी आप साकार कर लोगे, चाहे टूट गया था या कोई गैप बीच में आ गया था जिसे आप अचीव नहीं कर पाए, है ना, या कुछ बाधाएं क्रिएट हो गई थी, तो अब आपकी लाइफ का वो जजमेंट और जस्टिस और डिवाइन टाइम चल रहा है गाइस, जहाँ पर आपकी लाइफ को लेकर, आपको लेकर कोई बहुत बड़ा जजमेंट आपके सामने आए। आपकी एनर्जी को, पावर को आप पहचान लो। कहा ना, ट्रिगर की गई सिचुएशन है गाइस, इसको समझो, है ना। जो भी चीज़ें लाइफ में होती है वो बेवजह नहीं होती। आपकी लाइफ में ये जो कुछ भी हुआ उसके पीछे बहुत बड़ी वजह थी और ये वजह आप समझ जाओगे, क्योंकि आप कुछ ना कुछ अचीव करने वाले हो। अब इतनी अगर आपने कठिन परीक्षाएं दी हैं तो उनका रिजल्ट आने का बेहतरीन समय जो है ना वो आपकी लाइफ में आ रहा है, शीघ्र आ रहा है गाइस। मुझे नहीं लगता गाइस कि ये कुछ महीनों तक में जाएगी बात। मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले कुछ छः सात हफ्तों में कुछ चेंज होने वाला, कोई जस्टिस हो सकता है, कोई जजमेंट हो सकता है, कोई तकलीफ हो सकती है जो आपकी ख़त्म हो जाए और जस्टिस और जजमेंट आपकी लाइफ में आ जाए, हम्म या कुछ आपकी लाइफ को लेकर इतना अच्छा होगा गाइस। मुझे पता नहीं क्यों आपको लेकर ऐसा कुछ बड़ा लग रहा है, विशेष लग रहा है। ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, हो सकता है ये ये ख़त्म हो जाए, ठीक है, लेकिन इसके साथ में प्लस कहता है ना, एक बोनस के रूप में, एक जैकपॉट के रूप में आखिर आपको क्या प्राप्त होता है, है ना, वो कुछ अच्छा आपकी लाइफ में होगा गाइस। कुछ आपके दिल की Healing की जाएगी, कुछ रिकवरी होगी। मालिक ने आपकी तरफ से कोई बहुत बड़ा फैसला लिया है गाइस। यहाँ पर किसी का पूर्ण सरेंडर कहता है ना कि मेरी लाइफ अब मालिक के हवाले है, वो वाली बात लग रही है। और मालिक देखो आपके लिए कितना फुलफिलमेंट गाइस, आपकी सोच से कहीं ज़्यादा आपको कुछ प्रदान करने वाला है, ताकि आप अपनी लाइफ को भी एंजॉय कर पाओ। आप, आप पहले सुख का आभास करो, सुख का स्वाद चखो गाइस, है ना। फिर आप में जो वो Healing आ जाएगी ना, आप लोगों के भी दुख को और अच्छे से समझ पाओगे। हालांकि ये भाव आप में है गाइस, लेकिन जैसे मैं कहती हूँ ना कि कोई इंसान अगर खुद अपने पैरों पर चल पाता है तब वो किसी इंसान का हाथ पकड़कर उसे चलना सिखा सकता है, है ना। ऐसे तो नहीं कर सकता ना। तो सबसे पहले आपकी तकलीफों को ख़त्म करके आपको इस काबिल बनाना कि आप खुद की सहायता कर पाओ, है ना। और अपनी सहायता के लिए आप मालिक पर बिलीव कर पाओ, आपका मालिक पर बिलीव बढ़ता जाए बढ़ता जाए, तो कुछ ऐसी चीज़ें आपकी लाइफ में होंगी जो बहुत बड़ा जस्टिस और जजमेंट के से कम नहीं होगी, जहाँ पर एक नई शुरुआत डेफिनेटली होगी गाइस। जो आपके भाग्य में आपका सुख है वो उस डिवाइन टाइम का वेट कर रहा था, ये अब आपको मिलेगा गाइस। कह सकते हैं गाइस कि इतनी तकलीफें मिलने के बाद में अब आपको वो Healing मिलने वाली है। कहते हैं ना, बहुत गहरे घाव पर इतना प्यारा मरहम लगेगा गाइस कि सारे घाव खत्म हो जाने, सारे घाव जो है ना वो छू हो जाने, और सिर्फ दिल की मुस्कुराहट कि मालिक मेरे उम्मीद से कहीं गुना ज़्यादा मुझे मिला है। ये देखो यहाँ पर बिल्कुल मालिक का हाथ है, है ना। यहाँ पर मालिक खुद आपकी जीत का बिगुल बजाते हुए बताए जा रहे हैं। यहाँ पर कि मालिक ने आपके लिए एक्शन लिया है कि जस्टिस करना है अब आपके साथ। और ये जो भी लाइफ में जो कुछ भी सीखा है, जो कुछ भी धोखे हुए हैं, कपट हुए हैं, या कुछ बुरा आपने फेस किया है, अपमान सहा है, उन सब के बारे में आपके साथ जस्टिस, आपको इस ओहदे पर लाकर रखना कि आपके पास हर किसी की समस्या का समाधान हो। आप बहुत अच्छे काम करने वाले हो गाइस, सच में लाइफ में बहुत अचीव करोगे, बहुत कुछ अचीव करोगे और बहुत ऊंचाइयों पर पहुंचोगे, है ना। तो अब भी आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम चल रही है, मालिक को सरेंडर करो और चमत्कार देखो गाइस कितना बड़ा होता है। आपकी स्थिति बिल्कुल बदलेगी। आपको मिरर नंबर नज़र आ रहे होंगे, मिरर नंबर आपको बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। यहाँ पर देखो फोर है और यहाँ पर है सिक्स और यहाँ पर फाइव। चेंज लेकर आना, फाइव का मतलब क्या है? परिस्थितियों को बदल देना, जो अभी दिख रही है उसके बिल्कुल विपरीत कर देना, मतलब कुछ अच्छा लेकर आना। अति पर चीज़ें क्यों चल रही है कि कभी भी कोई चीज़ें अति पर चलती है ना, मतलब एक नया चक्र की शुरुआत होना, वो बातें हो रही है। इतना अन्याय एक अति पर सहा है ना, तो अब न्याय होना बाकी है, शेष है, ठीक है ना जी। तो गाइस ये थी आज की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।